जाहिन दोस्तों सवागत है आप सभी लोग का तो आज सबसे बड़ी जनकारी आर्मी की भरती देखने वाले सभी लड़कों के लिए हम लेके आ चुके हैं या दूसरी बार एक्जाम देके भरती देखते हो तो वो सर्टिफिकेट वैलिड होता है कि नहीं होता है आर्मी में कोई दिक्कत आती है कि नहीं आती है आज हम उस पर बात करने वाले हैं तो आज की जनकारी सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है उन लड़कों के लिए जो भी एन आई उस बौर्ड से पास होना चाहते हैं class 10th भरती देखना चाहते हैं या Nios board से class 10th पास कर लिए हैं ये board certificate क्या provide करता है इसके संस्थापना कब हुई थी क्या इसे मानेता प्राप्त है कि नहीं है आज हम आपको सारी जनकारी देने वाले हैं और आप इसे 10th 12th अक्सर लड़के पास करते हैं ठीक है और Nios certificate की पूरी जनकारी देंगे ठीक है आर्मी में यह चलेगा या नहीं इसकी भी पूरी जनकारी देंगे साथ आखे ऑठाएंगे भारत के 2800 राज्य में से कौन सा इसे नहीं accept करता है आपको सभी डिफेंस की पूरी कारी दी जाती है उसके लिए वीडियो के नीचे सस्क्राइब का लाल बटम होगा लिखा होगा ज्वाइन इंडियान आर्मी उस पर फटाक से प्रेस कर दीजिए नीचे देखेंगे तो होगा ठीक है सबसे पहले मैं आपको एक कैंडिडेट यानी एक लड़के का नियुस बो पर देख्याया पर के भी देख सकते हैं युमकृत है यह उसके पालर देख सकते हैं। पादर नेम, मदर नेम, डेट बर्थ, सारे सब्जेक्ट के नेम, यहां पे जो जो कैंडिडेट सब्जेक्ट लिया रहता है, फेल होता है, यह पास होता है, टोटल नमबर यहां पर, यहां पर सिगनेचर होता है, डायरेक्टर का ठीक है, यहां पर देख सकते हैं, इतनी प्रिपरेशन फ्रॉम कर सकते हैं इसकी संस्थापना हुए थी 2008 में इसे सर्टिफिकेट मिला था लड़के अक्सर इस पर ओनलाइन एड्मिसल लेते हैं जाके किस इंस्टेट्यूट द्वारा उसके बाद इसका एक्जाम होता है आप घर बैठे इसके आप तयारी करते हैं और डियरेक्ट जाके एक्जाम देते हैं इसमें यह फॉलो रूल किया जाता है और इससे अधिक आगर इसके बारे में आप जहनकारी लेना चाहते हैं तो इसके वेबसाइट पर आप जा सकते हैं आप आपको टूल फ्री नंबर मिल जाएगा इसकी पूरी डारेक्ट भारत जन्म परमार पत्र कोर्स ऑफ लेवल हो गएरा कई सारे लेवल से हैं यहां पर सारी सुचनाय दी जाती हैं अभी एक्जाम हो गएरा जब होते हैं या ओन पर क्या पताते हैं यहां पर वैसे तो यहां पर है कि आप आराम से आर्मी की भरती देख सकते हैं लेकिन लास्ट में क्यों कभी-कभी दिक्कत आ जाती है यहां पर करें एजुकेशन सर्टिफिकेट इसू बाइजुकेशन बोर्ड एसोसियेटेड वाइज टू बोड़ा या मतलब से इस्टेट का ओपन बोड़ा है तो उसे लगता है कि इस लड़के ने पैसे बनवा के लिए हैं तो उसे आर्मी की नोटिस में दिखा रहा हूं आलोवर अठाइसो राज में आर्मी की यही नोटिस चलती है सर्टिफिकुट के लिए कि इस बात को ध्य कि ऐसे नहें तो यह बोड़ का टूलफ्री नमबर है आप इस पर कॉल कर भी के फूलो कर सकते हैं यहां यहां पे रिस्पॉंस नहीं मिला तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फूलो करके जो आपके दिमाग कडाऊट है उसे पूल्स सकते हैं जैसे आर इस माफ्र था डिक है मैसेज करके हमसे चैट कर सकते हूं मैं एक से दो गंटा डेली इंस्ट्राग्राम पे देता हूं जितना समय हो पाता है देखिए यह प्रिपरेशन करने का बोड़ता है इसे लड़के 10 यह 12 पास करते हैं इंपोर्टेंट नोटिस आर्मी वालों के तरफ से होता है ठीक है और यहां पे लड़के अपनी सुविधा के लिए पास करते हैं कम पैसे कम खर्च में अच्छी तरह यह स्रटिफिकेट मिल जाता है और इसमें लड़के पास हो जाता है ठीक है अक्सर कोई लड़का यहां पर जुबार भी लगा लेता है ठीक है तो अक्सर में आपको बता पहले आप फर्म भरोगे कोई दिक्कत ने आगी फिजिकल दोगे कोई दिक्कत ने आगी मेडिकल दोगे कोई दिक्कत ने आगी एक्जाम दोगे कोई दिक्कत ने है यह फर्स लेवल सेकेंड लेवल थर्ड लेवल फोर्थ लेवल यहां तक कोई दिक्कत ने है जब तो आप लोग को डारेक्ट वहां से भागा देते हैं यानि रिजेक्शन आप स्लिप पे आपको अभी मेरी हाली में कुछ दिनों पहले लड़कों से बात हुई थी रिजेक्शन का स्लिप था उन्हें बूला गया कि चलो यहां पर साइन करो वह लड़के साइन करने से कदरा रहे थे ठीक है उन्हें वहाँ पर थोड़ी बहुत धंकी दी गई पीटा गया ठीक है दो चार थपड़ भी मारे गये और उनसे रिजेक्शन से लेपे साइन लेके वहां से भागा दिया ठीक है तो उन लड़कों ने पूछा कि अब क्या कर सकते हैं तो मैंने सजेस्ट किय रहे हैं वहाँ पर आर्मी ऑफिसर है उसको अप्लीकेशन लिको चाहिए आर्मी के जर्नल से आपका संपर्क है या उनका एड्रेस है तो आप उन्हें अप्लीकेशन लिको आप बोलो मैंने रेगुलर से किया है इससे पहले मैंने कभी पास नहीं किया था यहां पे मुझे डुब्लिकेट सर्टिफिकेट देखके भगाया जा रहा है तो आप लोग की दुबारा चेकिंग होती है आपका कागज फॉरवड कर दिया जाता है और आपको 100% ले लिया जाता है लेकिन यह प्रोसेस लड़के कर नहीं पाते हैं उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है तो व हमारे या किसी भी गर्व वाले काम को लेकि आर्मी को सबसे पहले नंबर पर रखा जाता है ठीक है डिफेंस की लाइन में देश की सेवा करने के लिए और खास तोर से इसमें हमारे मेडिल क्लास या आप जो भी कह सकते हैं मतलब किसान वगारा ज्यादतर इनी के लड़के करते हैं क्योंकि वो देश के से प्रेम करते हैं और अपने पैरों पर खड़े हों के लिए कुछ करना चाहते हैं यहीं जोस और जुनून उनके बीच में होता है जो उन्हें आर्मी में जाने के लिए मजबूर करता है ठीक है यहां तक मैंने आपको बताए कि एनाइस बोड जनकारी मैंने आपको दे दी और जनकारी के लिए आपको टूल फ्री नंबर दे दिया था मैंने वीडियो में आर्मी रिक्वार्मेंट ऑफिस पे भी आप चाहें तो इसके बारे में जनकारी ले सकते हैं और 10-12 का सटीफिकेट इसके दूरा प्राब्त किया जाता है देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत फिर से मिलेंगे अच्छी जनकारी के साथ